बिहार के Buxar में ट्रेन हादसा हुआ है। नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस की किस बोगी पटरी से उतर गई। हादसे में 4 लोगों की मौत हो गई, 100 से ज्यादा लोग घायल। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम रेस्क्यू में जुटी हुई है, ऑपरेशन में जुटी हुई है। दिल्ली से कामाख्या जा रही थी एक्सप्रेस ट्रेन। बेहद ही दर्दनाक हादसा। इस हादसे में 4 लोगों की मौत, 100 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटी हुई है। दिल्ली से कामाख्या जा रही थी ये एक्सप्रेस ट्रेन। तस्वीरें आप देख रहे हैं जहां पर ये हादसा हुआ था, बिहार के Buxar में ये बड़ा ट्रेन हादसा। हालांकि देखिए वहां से साफ तौर पर डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने रात को ही एडवाइजरी जारी कर दिया था और हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया था। लगातार प्रयास किए जा रहे हैं कि जल्द से जल्द लोगों को ऐलान किया जाए। आपको ये भी बता दें कि बिहार के सीएम ने हादसे पर दुख जताया और मुआवजे का भी ऐलान किया है।
सब लोगों को मदद करने वाले हैं, आप जान लीजिए। हम सबको उसके परिवार को 4-4 लाख देंगे और जितने भी इंजर्ड हैं उन सब लोगों के लिए भी हम लोग 50,000 रुपया देने वाले हैं। अब बहुत दुखद है, उसके लिए जितना भी काम हुआ, हालांकि यह तो उनका घापन है, रेल का मामला है, लेकिन फिर भी जैसे ही पता चला है रात में ही सारे अधिकारी जगह रहे, हमको भी सूचना दे दिया था और एक एक तरह से बहुत देख लिया है। तो दुख की बात है जो घटना जो भी घटी है, लेकिन राज्य सरकार की तरफ से भी सबको पूरा तरफ से कोऑपरेट किया है, सहयोग किया है।
दिल्ली से कामाख्या जा रही ट्रेन जो है Buxar के पास जो है दुर्घटनाग्रस्त हुई है और हमारी सभी अधिकारियों से बातचीत हुई है, चाहे दोनों जिला के डीएम हों, स्वास्थ्य विभाग के सभी अधिकारी हों, आपदा विभाग के अधिकारी हों, सारे हॉस्पिटल से लेके चाहे Buxar का हो, आरा का हो या पटना के आईजीएमएस हो या एम्स हो, सभी जगह जो है अलर्ट पे जारी कर दिया गया है। हमारी प्राथमिकता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोगों की जान को सुरक्षा करें और हेल्पलाइन नंबर भी जो है वो रिलीज कर दिया।
समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव लोकनायक जयप्रकाश नारायण की जयंती पर जेपीआईएनसी कार्यक्रम में पहुंचे थे, लेकिन अखिलेश के पहुंचने पर पुलिस ने उन्हें अनुमति नहीं होने का हवाला दिया और अंदर जाने से रोकने की भी कोशिश की। पुलिस ने अखिलेश को रोकने के लिए जेपीएनआईसी के गेट पर ताला लगा दिया, जिसके बाद सेंटर के गेट पर सपा कार्यकर्ता धरने पर बैठ गए। वहीं गेट को फांद कर कोई भीतर ना जा सके, इसके लिए एक दिन पहले ही लोहे की चादर लगवा दी गई थी। जयप्रकाश नारायण की जयंती पर जेपीएनआईसी का गेट बंद किए जाने से नाराज सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव 8 फीट का गेट फांद कर भीतर प्रवेश कर गए और जयप्रकाश नारायण की मूर्ति पर माल्यार्पण किया। अखिलेश का जेपीएनआईसी के अंदर जाने का वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। हमेशा की तरह बीजेपी ने तुरंत इस घटना को लपक लिया। यूपी के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने कहा, अगर सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष इतना अच्छा कूदना जानते हैं तो उन्हें एशियन गेम्स में जाकर bharat के लिए कुछ और मेडल लाने पर काम करना चाहिए। इस बीच सपा मुखिया के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की तैयारी किए जाने पर सपा सांसद डिंपल यादव ने कहा, ये सरकार हमेशा अन्याय और लोगों पर गलत मुकदमे करती है। प्राधिकरण वाले नहीं चाहते थे कि जेपी नारायण जी को सम्मान मिले। ये पूरी प्रक्रिया इसी मंशा से की गई है।
इजराइल और हमास के बीच अभी जंग जारी है। इजराइल अब अपने नागरिकों की मौत का बदला लेने में जुट गया है। इजराइल और हमास की जंग का आज छठवां दिन है। इस जंग को लेकर bharat के तमाम नेता अब अपनी अपनी राय रख रहे हैं। इसी कड़ी में AIMIM के नेता असदुद्दीन ओवैसी ने भी अपना पक्ष रखा है। ओवैसी ने अपनी प्रतिक्रिया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के जरिए दी। ओवैसी ने फिलिस्तीन जिंदाबाद का नारा लगाया और हिंसा को मुर्दाबाद कहा, जो मुख्यतः इजराइल और किसी समूह संगठन द्वारा की गई है। इसके अलावा उन्होंने मस्जिद अक्सा को आबाद रहे का नारा भी लगाया। आपको बता दें कि देश के कई इलाकों में लोग फिलिस्तीन का समर्थन करते नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ बहुत सारे लोगों ने इस हिंसा को लेकर हमास को जिम्मेदार बताया है। लेकिन देखना होगा कि ये जंग कब खत्म होगी।
बिल्किस बानो मामले में देश भर की नजरें सुप्रीम कोर्ट पर लगी हुई है। लोगों को उम्मीद है कि देश की सर्वोच्च अदालत से बिल्किस को जरूर इंसाफ मिलेगा। गुजरात सरकार के दोषियों की जल्द रिहाई के खिलाफ 11 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने सभी याचिकाकर्ताओं की तरफ से पेश जवाबी दलीलें पर सुनवाई भी शुरू की। न्यायमूर्ति बीवी नागरत्ना और न्यायमूर्ति उज्जवल भुइया की पीठ 2002 के गोधरा टकराव के दौरान बिल्किस के साथ हुए जुल्मों के मामले में दोषियों को दी गई छूट के खिलाफ दायर याचिकाओं पर अंतिम सुनवाई कर रही है। बिल्किस बानो की तरफ से पेश वकील शोभा गुप्ता ने दोषियों की रिहाई का एक बार फिर से विरोध किया। शोभा गुप्ता ने दावा किया कि शीघ्र रिहाई के आदेश बिना दिमाग लगाए या अपराध की गंभीरता पर गौर किए बिना पारित कर दिए गए। उन्होंने अदालत को बताया, ये बंदूक की गोली से घायल होने का मामला नहीं है मिलॉर्ड्स। 3 साल की बेटी के सिर को पत्थरों से कुचला गया था। 8 नाबालिगों की जान ले ली गई थी, जिसमें बिल्किस बानो की पहली संतान भी शामिल थी, जिसे पत्थर से कुचल दिया गया था। एक गर्भवती महिला के साथ गिरोह बनाकर उसकी आबरू को तार तार किया गया। उसकी मां के साथ भी वही किया गया। इस तरह की घृणित क्रूरता, बर्बरता किसी के साथ नहीं होगी। भयानक अपराध किया गया मिलॉर्ड्स। इससे पहले दोषियों ने शीर्ष अदालत के सामने दलील दी थी कि उन्हें जल्द ही रिहाई देने वाले माफी आदेशों को संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत रीट याचिका दायर करके चुनौती नहीं दी जा सकती, क्योंकि ये अदालती प्रक्रिया के तहत दिया गया है। दोषियों की सजा में छूट देने के केंद्र और गुजरात सरकार के आदेशों के खिलाफ माकपा नेता सुभाषिनी अली, तृणमूल कांग्रेस की सांसद Mahua Moitra, National Federation of Indian Women's Asma Shafiq Sheikh की दायर जनहित याचिकाओं का विरोध किया गया है। उनका कहना है कि इस आपराधिक मामले में दूसरों को दखल देने की इजाजत नहीं दी जा सकती।
मामले में दोषी ठहराए गए 11 लोगों को पिछले साल 15 अगस्त को रिहा कर दिया गया था। उस वक्त गुजरात सरकार ने अपनी छूट नीति के तहत इस रिहाई की अनुमति दी थी और ये कहा गया था कि दोषियों ने जेल में 15 साल पूरे कर लिए थे। लेकिन अब इस आदेश को चुनौती दी गई है और सुप्रीम कोर्ट में आज भी मामले की सुनवाई जारी रहेगी। सुप्रीम कोर्ट का हर बेंच सुप्रीम कोर्ट है और उसका आदेश सुप्रीम कोर्ट का आदेश है। जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस बीवी नागरत्ना की पीठ ने केंद्र सरकार को जमकर सुनाते हुए कहा कि कोर्ट की बेंच और सीजेआई की बेंच में कोई अंतर नहीं है, बेंच का आदेश सुप्रीम कोर्ट का आदेश है। दरअसल जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस बीवी नागरत्ना की पीठ के पारित आदेश को वापस लेने के लिए सरकार की ओर से सीजेआई के सामने एक आवेदन का मौखिक रूप से उल्लेख करने पर कोर्ट बेहद नाराज था। जस्टिस नागरत्ना ने केंद्र की ओर से पेश अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल ऐश्वर्या भाटी से कहा कि हम एक अभिन्न न्यायालय हैं। सुप्रीम कोर्ट की हर पीठ सुप्रीम कोर्ट ही है। हम एक न्यायालय हैं जो अलग अलग पीठों में बैठे हैं। अपनी बात करूं तो मैं इसकी सराहना नहीं कर सकती हूं। दरअसल जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस बीवी नागरत्ना की पीठ ने 9 अक्टूबर को सुनवाई के दौरान एक विवाहित महिला के मामले को चिकित्सीय समापन के लिए एम्स नई दिल्ली से संपर्क करने का निर्देश दिया था। इसके बाद 10 अक्टूबर की शाम 4 बजे एएसजी ऐश्वर्या भाटी ने सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के समक्ष दोनों जजों की बेंच के आदेश के खिलाफ मौखिक रूप से उल्लेख किया और इसी मामले में जस्टिस नागरत्ना ने कहा कि वो बिना आवेदन दायर किए किसी दूसरी पीठ आदेश में हस्तक्षेप के लिए सीजेआई से संपर्क करने वाले संघ की कार्रवाई से परेशान और चिंतित हैं। अगर ऐसी मिसाल कायम की गई तो अदालती व्यवस्था चरमरा जाएगी।
हमास के हमलों के बाद इजरायली सेना अब गाजा पट्टी में जमीनी सैन्य कार्रवाई की तैयारी में है। इसको लेकर लगभग 1 लाख इजरायली सैनिक टैंक, आर्म्ड व्हीकल समेत दूसरे अन्य संसाधनों से लैस होकर गाजा में घुसने की तैयारी की जा रही है। इजरायली सेना का मकसद गाजा में घर घर घुसकर वहां छुपे हमास आतंकियों को खत्म करना है। इसके लिए इजरायली वायुसेना ने पहले ही पर्याप्त एयर स्ट्राइक कर गाजा की कमर तोड़ दी है। हालांकि इसके बावजूद भी इजरायल के लिए गाजा में घुसकर आतंकियों को समाप्त करना इतना आसान नहीं होने वाला है। गाजा पट्टी की तुलना वियतनाम से की जा रही है, जिस पर अमेरिका ने जबरदस्त आक्रमण किया था, लेकिन 20 साल के युद्ध में भी वो जीत हासिल नहीं कर सका। वियतनाम में भी सुरंगों की भूल भुलैया थी, जिससे अमेरिकी सेना पार न कर सकी। ठीक वैसा ही सुरंगों का जाल हमास ने गाजा पट्टी में भी बिछा रखा है। मंगलवार को इजरायली डिफेंस फोर्सेस यानी IDF ने कहा वो गाजा सीमा पर फिर से नियंत्रण पा चुका है, जिससे फिलिस्तीनी हमास के लड़ाकों ने तोड़ दिया था। वहीं कुछ लोगों ने इसे इजरायल के लिए एक बड़ी जीत माना है, लेकिन जानकारों का कहना है कि साउथ इजरायल के इस हिस्से में बाढ़ ही एकमात्र रास्ता नहीं है। वो सुरंगों के जरिए भी गाजा से इजरायल में घुस सकते हैं। इन सुरंगों का इस्तेमाल हमास अपने लड़ाकों, हथियारों, यहाँ तक कि अप्रतिबंधित वस्तुओं की तस्करी के लिए करता है।
ये सुरंगें कहाँ से निकलती है और कहाँ खत्म होती है, इनका पता लगाना आसान नहीं है। कहा तो ये भी जाता है कि हमास आतंकी किसी घर से सुरंग खोदते हैं जो सीमा पार किसी दूसरे घर में खुलती है। ऐसे में ऊपर से भी निगरानी करना आसान नहीं है। यही कारण है कि हमास के आतंकियों को इजराइल अब तक मात देने में कामयाब नहीं हो सका। हालांकि जंग से बचने का ये तरीका हमास को हिजबुल्लाह की देन है, जिसने 1990 में इजराइल के हवाई हमले से बचने के लिए साउथ लेबनान में एक नेटवर्क विकसित किया था। बताया जाता है कि हमास ने दुनिया से मिले दानों से ये सुरंगें तैयार की है। इनमें से कुछ सुरंगें गाजा की सीमा से सीधे इजराइल समुदाय तक जाती है, जिससे हमास आतंकवादियों को घुसपैठ करने, अपहरण करने और इजरायली नागरिकों पर हमला करने में मदद मिलती है। रिपोर्ट में तो ये भी दावा किया जाता है कि इजराइल के निवासी हर वक्त इस डर में रहते हैं कि किसी भी समय एक आतंकवादी उनके घर के पास एक सुरंग से निकल सकता है। एक रिपोर्ट की माने तो हमास ने 2007 के बाद से 1.25 बिलियन डॉलर की लागत से करीब 1300 से ज्यादा सुरंगों का निर्माण किया। इन सुरंगों को इजरायली सेना मेट्रो कहती है। इससे हमास को छापामार युद्ध में मदद मिलती है। कई मामलों में ये सुरंगें मीलों तक लंबी होती है। ये आसपास कई दूसरी सुरंगों से भी जुड़ी होती है जो आतंकियों को सेना को झांसा देने में मदद करती है। दिलचस्प बात यह है कि ये सुरंगें पहली बार हमास के सत्ता संभालने के बाद लगाई गई इजरायली नाकाबंदी के जवाब में सामने आई। तब से ही हमास इन सुरंगों का इस्तेमाल जंग में करता आया है।